नमस्कार, Simplified Vedic Astrology Channel में आप सभी दर्शकों का बेहद स्वागत है। सेवनटीन्थ ऑफ मार्च 2022 में Rahu अपना राशि को बदल के एरीज यानी मेष राशि में प्रवेश करने वाले हैं और अगले 18 महीने के लिए इस राशि में रहने वाले हैं। तो अगर आप लोगों का राशि या फिर lagna अगर Scorpio यानी Vrishchik है तो 2022 में होने वाला ये Rahu transit आप लोगों की ज़िंदगी को किस तरह से प्रभावित करेगा, Rahu इस पर्टिकुलर 18 महीने के टाइमिंग में क्या-क्या घटनाएं आप लोगों के लाइफ में लेके आएगा, इसके विषय में पूरा डिटेल्स में इस Video में मैं बताने वाली हूँ। तो अगर आप लोग मेरे channel पे कोई नए व्यूअर्स हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड नोटिफिकेशन यानी बेल आइकन को ज़रूर ऑन करके रखिए ताकि जब भी मैं कोई भी नया Video बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच सके। और सेवनटीन्थ ऑफ मार्च 2022 में Rahu के साथ साथ केतु भी अपनी राशि को बदल के लीब्रा यानी तुला राशि में प्रवेश करके 18 महीने के लिए रहने वाले हैं। तो केतु भी आपकी लाइफ को कैसे प्रभावित करेगा इसके ऊपर में भी मैं पूरा एक, अ, डिटेल्ड Video बनाऊंगी, तो प्लीज़ उस Video को भी देख लेना ताकि Rahu और केतु दोनों आपकी ज़िंदगियों को कैसे प्रभावित करेगा इसके विषय में आप लोगों को पूरा जानकारी मिल सके। तो चलिए अब हम लोग Rahu आप लोग की लाइफ को कैसे प्रभावित करेगा इसके विषय में बात करना शुरू करते हैं। तो Scorpio यानी Vrishchik राशि और lagna के लिए Rahu आप लोगों के सिक्स्थ हाउस में प्रवेश करने वाले हैं और अगले 18 महीने के लिए रहने वाले हैं। तो क्योंकि सिक्स्थ हाउस हम लोगों के work space, daily work routine को रिप्रेजेंट करते हैं यानी दर्शाते हैं, तो इस वक्त आप लोग ऑब्सेसिवली अपने काम के तरफ ध्यान देंगे। डेली वर्क लाइफ में आप जो भी काम करते हैं उसके तरफ आप लोग बहुत ही ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो जाएंगे, ज़्यादा लंबे टाइम तक आप लोग काम करेंगे। और साथ ही में इस वक्त अगर आपका वर्क स्पेस में अगर कोई भी शत्रु आपके बाधा बन के आपको किसी ना किसी तरीके से रोकने की कोशिश कर रहे हैं तो इस वक्त आप लोग अपने शत्रुओं को पराजित कर सकते हैं बहुत ही इजीली, क्योंकि Rahu इस वक्त बहुत ज़्यादा आपको हेल्प करेंगे। और साथ ही में इन जनरल कोई भी बाधा अगर आपको परेशान कर रहा था अब तक, तो इस वक्त आप उन सभी बाधाओं को ओवरकम कर सकते हैं, हरा सकते हैं बाधाओं को, ओके। और साथ ही में क्योंकि सिक्स्थ हाउस जो है वो हमारे हेल्थ को रिप्रेजेंट करता है, तो इस वक्त आप लोग अपने आप के ऊपर, अपने शरीर, अपने हेल्थ के ऊपर बहुत ज़्यादा काम करेंगे, ओके। और क्योंकि सिक्स्थ हाउस जो है वो अगर हम लोग कोई लोन या फिर कर्जा लेते हैं तो उस चीज़ को भी रिप्रेजेंट करता है, तो इस वक्त थोड़ा सा सावधान हो जाइए। अगर आप लोग लोन लेना चाहते हैं तो लोन लेने से पहले प्लीज़ थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि अगर ज़रूरत नहीं है तो लोन मत लीजिए, ओके। तो इस वक्त Rahu जो है वो आपको लोन लेने में थोड़ा इनकरेजमेंट देगा। तो अगर आप लोग लोन ले रहे हैं तो ध्यान दीजिए कि अगर आपके पास वो लोन अगर आप ले रहे हो तो उसको चुका सकते हैं कि नहीं। पर अगर आप किसी तरीके से किसी अपने काम के वजह से लोन लेना चाहते थे, अब तक नहीं मिल रहा था, तो वो सिचुएशन में पॉजिटिव एक सुधार आएगा इस वक्त, ओके। इस वक्त आपको कोई भी लोन बहुत ही इजीली मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो लोन अगर लेना है तो प्लीज़ सोच समझ के लेना।
और क्योंकि Rahu का जो है वो स्पेशल दृष्टि होता है, यानी Rahu जिस किसी भी घर में प्रवेश करते हैं उस घर से लेके 5 नंबर और 9 नंबर घर में अपना दृष्टि डालते हैं और उन घरों को प्रभावित करते हैं। तो Rahu आपके सिक्स्थ हाउस से आपके टेंथ हाउस और आपके सेकेंड हाउस में दृष्टि डाल रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोग देखिए कि सेकेंड, सिक्स्थ एंड टेंथ ये तीनों जो घर है वो हमारे आर्था हाउसेस है, यानी ये घर हमें पैसे देते हैं। तो इस वक्त आपके ओवरऑल इनकम में वृद्धि आएगा। और क्योंकि से-, क्योंकि सेकेंड हाउस जो है वो हमारे फैमिली को रिप्रेजेंट करता है, फैमिली वेल्थ यानी फैमिली के थ्रू जो भी मनी, जो भी पैसे हम लोगों को मिलता है उन चीज़ों को दर्शाते हैं। तो इस वक्त इन जनरल आपके फैमिली के तरफ से आपको पैसे मिल सकता है, और न तो कम से कम आप कोई भी चीज़ करना चाहते हैं उसके रिगार्डिंग आपको सपोर्ट मिलेगा। पर इस वक्त एक चीज़ है कि आपको अपने फैमिली की तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। कोई ना कोई रीज़न ज़रूर आएगा जिसकी वजह से आपको अपने फैमिली के साथ रहना पड़ेगा, अपने फैमिली को ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा, पर उनसे आप लोगों को मॉनेटरी गेन और सक्सेस भी मिलेगा। हो सकता है कि वो लोग आपको कोई ज्वेलरी वगैरह दे, और अगर आपका पर्टिकुलर महादशा लॉर्ड इंडिकेशन दे रहा है तो आपको फैमिली मनी यानी फैमिली से इनहेरिटेंस मिल सकता है इस वक्त। ओके, आपको इस वक्त आपके फैमिली में होने वाला कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा। और साथ ही में क्योंकि टेंथ हाउस को भी दृष्टि डाल रहे हैं तो टेंथ हाउस जो है वो हमारा इन जनरल वर्क स्पेस को रिप्रेजेंट करता है और हम लोग क्या काम करते हैं, हमारा प्रोफेशनल लाइफ कैसा है, प्रोफेशनल पूरा सिचुएशन को रिप्रेजेंट करते हैं। और सोसाइटी में हम लोगों का नेम फेम रिकग्निशन, हम लोगों का इज्जत कैसा है, तो इन चीज़ों को दर्शाते हैं टेंथ हाउस। सो इस वक्त आप लोगों का जो इन जनरल जो सोसाइटी में इमेज है, प्रेस्टीज है, उसमें वृद्धि आएगा। अगर आप लोग अब तक, अ, वर्क स्पेस में कोई भी काम कर रहे थे पर प्रमोशन नहीं मिल रहा था, तो अगर आपका पर्टिकुलर महादशा लॉर्ड इंडिकेशन दे रहा है तो Rahu का ये दृष्टि आपको मोस्ट डेफिनेटली प्रमोशन भी दे सकता है। पर अगर इन जनरल अगर आप लोग बिजनेसमैन भी है तो आपके बिजनेस में आप लोग देखेंगे कि बहुत ज़्यादा वृद्धि आ रहा है, तो ये टाइम अच्छा है। पर क्योंकि सिक्स्थ हाउस जो है, यहाँ पे मैं एक डिस्क्लेमर दे दूँ, सिक्स्थ हाउस जो है, सिक्स्थ हाउस, अ, हम लोगों के प्रारब्ध कर्मा को यानी अनचेंजेबल कर्मा, जिस कर्मों को आप लोग चेंज नहीं कर सकते हो, ऐसे कर्माओं को रिप्रेजेंट करते हैं यानी दर्शाते हैं। तो क्योंकि आप लोगों ने इस Video को देखा, आपको पता है कि इस वक्त आप लोग अपना शत्रु डिफीट कर सकते हैं, यानी कोई भी शत्रु को आप पराजित कर सकते हैं। तो अगर इस वक्त अपने वर्क स्पेस में, क्योंकि सिक्स्थ हाउस भी काम को यानी वर्क स्पेस को रिप्रेजेंट करते हैं और टेंथ हाउस भी वर्क स्पेस को रिप्रेजेंट करते हैं, तो अगर शत-, कोई शत्रु आपको खुद से आके प्रॉब्लम क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, आपने उनको डिफेंड किया, वो ठीक है। पर अगर मान लीजिए कि आपका कोई शत्रु है और आप जानबूझ के उनको कोई भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आपको लग रहा है कि Rahu है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं तो कोई भी सिचुएशन ओवरकम कर सकती हूँ या फिर कर सकता हूँ, तो वो बिल्कुल गलत है। क्योंकि सिक्स्थ हाउस जो है वो प्रारब्ध कर्मा यानी अनचेंजेबल कर्मा को रिप्रेजेंट करता है, और शनि, Rahu, Ketu ये तीनों ही सबसे ज़्यादा कार्मिक प्लैनेट है।
तो इस वक्त अगर आप लोग खुद से किसी इंसान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे विदाउट एनी रीज़न, बिना किसी कारण अगर किसी लोगों को आप नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे, स्पेशली आप अगर आपके वर्क स्पेस में करेंगे ऐसा कोई काम, तो आपका चेहरा, आपका असलियत सबके सामने आ जाएगा, जिसके वजह से पॉजिटिव फेम के जगह पे आपका जो मान सम्मान, जो इज्जत है वो एकदम नेगेटिव यानी नीचे आ जाएगा। क्योंकि Rahu एक फेस है, उसका कोई बॉडी नहीं है, तो आपका फेस लॉस होने के चांसेस होगा। तो इस वक्त सिर्फ अपने काम के तरफ ध्यान दीजिए, क्योंकि आपके ओवरऑल काम में, मॉनेटरीली सक्सेस में, पैसे में बहुत ज़्यादा वृद्धि आएगा। तो अगर आप अपना ये जो Rahu का जो ये क्लेवरनेस है, Rahu का जो बुद्धि है, उसकी जो शक्ति है, उसको अगर आप अपने काम में पॉजिटिव वे में अगर आप लोग यूज़ करेंगे तो इस वक्त आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। ओके, तो ये रहा Rahu आप लोगों की लाइफ को कैसे प्रभावित करेगा। होपफुली आप लोगों को ये Video अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा है तो please Like, share and subscribe कीजिए। कमेंट करके मुझे बताइए कैसा लगा है आपको Video. और इसके बाद जो केतु वाला Video आएगा प्लीज़ उस Video को भी देख लेना, क्योंकि वहाँ पर भी मैं बहुत सारे इंपॉर्टेंट डिटेल्स बताऊँगी। ओके, तो चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching my video. मुलाकात होगी आप सभी लोगों से मेरे अगले Video पे। Thank you so much, bye.